Himachal Pradesh में मौसम लगातार करवट ले रहा है। कभी धूप, कभी बादल, कभी धुंध तो कभी बारिश का सिलसिला देखने को मिल रहा है। बारिश के कारण दर्दनाक घटनाएं भी पेश आई, जिनमें कई लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी। प्रदेश के लोगों को अभी मौसम और सताने वाला है। आगामी सात दिनों के लिए खराब मौसम का yellow alert जारी किया गया है। इस दौरान प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। शुक्रवार शाम को भी Shimla में जमकर मेघ बरसे। इसके अलावा प्रदेश के अन्य हिस्सों में भी बारिश का सिलसिला देखने को मिला। मौसम विज्ञान केंद्र Shimla से प्राप्त जानकारी के अनुसार बाईस अगस्त तक मौसम खराब रहने का yellow alert जारी किया गया है। इस दौरान प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में हल्की से मध्यम या भारी बारिश देखने को मिल सकती है। आगामी पांच दिनों के लिए प्रदेश के दस जिलों के लिए बारिश का yellow alert जारी किया गया है। इनमें सोलन, Shimla, सिरमौर, हमीरपुर, बिलासपुर, मंडी, कांगड़ा, चंबा, कुल्लू और ऊना जिला शामिल है। लाहौल स्पीति और किन्नौर में मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान है। इसके अलावा दस जिलों में बारिश के साथ गर्जन और बिजली की संभावना भी जताई गई है। आगामी पांच दिनों में प्रदेश के दस जिलों में हल्की से मध्यम या भारी बारिश देखने को मिल सकती है। इसके अलावा बीते चौबीस घंटों में प्रदेश के कुछ हिस्सों में तापमान में बढ़ोतरी तो कुछ हिस्सों में गिरावट दर्ज की गई है। सबसे कम तापमान Shimla के कुफरी में उन्नीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इसके अलावा Shimla में चौबीस, सुंदरनगर में बत्तीस दशमलव पाँच, कल्पा में पच्चीस दशमलव छह, धर्मशाला में सत्ताईस, नाहन में तीस दशमलव एक, केलांग में पच्चीस दशमलव पाँच, मनाली में सत्ताईस दशमलव चार, कांगड़ा में तैंतीस, मंडी में बत्तीस दशमलव चार, बिलासपुर में तैंतीस दशमलव पाँच, हमीरपुर में तैंतीस दशमलव छह, चंबा में बत्तीस दशमलव नौ, नारकंडा में बीस दशमलव चार, रिकांगपियो में अट्ठाईस दशमलव नौ, धौलाकुआ में चौंतीस दशमलव दो, ताबो में पैंतीस दशमलव एक और ऊना में सबसे अधिक छत्तीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया।